Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे YouTube channel JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने one of the most important science का लेक्चर वीडियो में लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग सिक्स स्टैंडर्ड के लिए one of the most important chapter जो कि है दोस्तों chapter number 4 disaster management पढ़ने वाले हैं। तो इस चैप्टर का लेक्चर नंबर 2 मैं आपके लिए आज लेकर आ गया हूं। तो लेक्चर नंबर 1 में हमने डिस्कस किया था कि बेसिकली डिजास्टर होता क्या है, कैसे टाइप के डिजास्टर होते हैं। हमने देखा था कि नेचुरल डिजास्टर भी होता है, मैनमेड डिजास्टर भी होता है, जिसमें मैंने बहुत सारी चीजें आपको बताई थी कि नेचुरल में आ जाता है आपके अर्थक्वेक्स आ जाते हैं, ठीक है ना, सुनामीज आ जाते हैं, फ्लड आ जाता है। लेकिन कुछ मैनमेड भी होते हैं, जैसे कि कुछ फॉरेस्ट फायर होता है, आदमियों की गलती की वजह से हो जाता है, या फिर अगर मैं बात करूँ जो टेररिज्म होता है, ये भी कंसीडर किया जाता है as a part of a disaster. तो ये सभी चीज़ क्या होते हैं मैंने एक्सप्लेन किया था, लेकिन आज के इस वीडियो में हम बारी बारी से डिस्कस करेंगे कुछ डिजास्टर के बारे में, जैसे कि अर्थक्वेक क्या होता है, वॉल्केनिक इरप्शन क्या होता है, ये सभी चीज़ें हम बताएंगे, उसके कॉजेज और इफेक्ट भी बताएंगे। तो ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको डिजास्टर के बारे में जानना है कि कैसे होते हैं अर्थक्वेक, क्या करना होता है, तो ये वीडियो आप एंड तक देख लेना दोस्तों, बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। और आज का लेक्चर वीडियो ना दोस्तों आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट भी है, क्योंकि ये Disaster Management जो चैप्टर है, ठीक है ना, कि कैसे मैनेज किया जाता है, ये चैप्टर जो है ना, ये आप लोगों अभी सिक्स स्टैंडर्ड में है, लेकिन मैं आपको बता दूं आप जब तक टेंथ इलेवंथ में नहीं जाओगे ना तब तक ये भी चीज़ आपको पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि मैंने खुद प्रीवियस ईयर में जो टेंथ में थे उनको पढ़ाया था ये चैप्टर जिसका नाम था Disaster Management, लेकिन थोड़ा सा एडवांस लेवल पे था। आप लोग अभी सिक्स में हो तो बहुत बेसिक लेवल पे है, लेकिन पढ़ना आपको भी है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कुछ डिजास्टर्स के बारे में। जो पहला डिजास्टर हमें जो पढ़ना है वो है अर्थक्वेक के बारे में आज के दिन। तो अर्थक्वेक होता क्या है? अर्थक्वेक नॉर्मली हिंदी में इसको भूकंप भी कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं? भूकंप, ठीक है। मेरा थोड़ा हिंदी का हैंडराइटिंग खराब है <laughs> तो don't mind ना, <laughs> ठीक है, भूकंप। तो भूकंप जो होता है दोस्तों, ये आपने सुना होगा कि आज इधर भूकंप आ गया, आज इधर अर्थक्वेक आ गया। तो सबसे पहले बता दूं ये होता कैसे। हमारा जो पृथ्वी है, हमारा जो अर्थ है दोस्तों, it is made up of various layers of soil, ठीक है, मिट्टी है, सॉइल है, रॉक्स है। जैसे कि आप अगर हमारे ज़मीन के अंदर खड्डा जब करते हो, जैसे बोरवेल वगैरह होता है, आपने देखा होगा कि बोरवेल की मशीन वाली गाड़ी आती है, वो एकदम ड्रिल करती है, खड्डा करता करती है, लेकिन उसमें से क्या निकलता है, मिट्टी भी निकलता है, कहीं कहीं से पानी भी निकलता है, कहीं कहीं से वो बड़े बड़े पत्थर भी निकलते हैं, रॉक्स के टुकड़े निकलते हैं, ऐसे कई सारी चीज़ें निकलते हैं। मतलब हमारा ज़मीन जो है, पृथ्वी के अंदर की जो गहराई है, वो अलग अलग लेयर से बने हुए हैं, और उसी में कुछ लेयर्स होते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों टेक्टोनिक प्लेट्स। क्या कहते हैं? Tectonic plates. Tectonic plates is nothing but the layer of, you can say, uh, land, you can say, और सॉइल you can say. तो ये प्लेट्स होते हैं। तो बेसिकली होता क्या है, कुछ सडन डिस्टर्बेंस के वजह से, कुछ सडन वाइब्रेशंस की वजह से, कुछ वाइब्रेशंस हो गया, ठीक है, कुछ वाइब्रेशंस हो गया, डिस्टर्बेंस हो गया, किसी भी चीज की वजह से, चाहे वो एक्सटर्नल हो या फिर नेचुरल हो, क्योंकि आप एक चीज समझते हो और जानते भी हो कि हमारी पृथ्वी रुकी हुई नहीं है, हमारी पृथ्वी चलती रहती है गोल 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 गोल, लेकिन वो इतनी स्लो चलती है, इतनी स्लो चलती है कि हमें महसूस नहीं होता है। क्यों? क्योंकि पृथ्वी बड़ा है, ठीक है, पृथ्वी जो है बहुत बड़ा है। अगर आप कंसीडर करोगे कि ये हमारा अर्थ है, सॉरी सन है, ये हमारा सन है, तो उसके कंपैरिजन में, सन के कंपैरिजन में हमारा अर्थ सिर्फ इतना बड़ा है, ठीक है, हमारा सन समझ लो इतना बड़ा है, उसके कंपैरिजन में हमारा पृथ्वी सिर्फ इतनू सा है। मतलब सोचो कि ये ब्रह्मांड, ये दुनिया कितनी बड़ी होगी, इमेजिन कर सकते हो? नहीं कर पाओगे क्योंकि इतनी बड़ी, और ये सिर्फ एक गैलेक्सी का पार्ट है। वैसे कितने सारी गैलेक्सीज है? बहुत सारी है, तो उसमें भी अपने अपने होंगे। लेकिन हमें जो सोलार सिस्टम पढ़ाया गया है बचपन से और हमारा जो सिलेबस कहता है वो ये कहता है कि हमारे पास एक सन है और उसके साथ में आठ प्लैनेट्स है। करेक्ट है? पहले नाइन थे, प्लूटो भी था और कंसिडर नहीं किया जाता है अभी, आठ प्लैनेट्स है। और उसके कंपैरिजन में हमारा जो पृथ्वी है, सिर्फ इसी पृथ्वी पे, इसी प्लैनेट अर्थ के ऊपर लाइफ है जिसमें ह्यूमन बींग्स, प्लांट्स, एनिमल्स सब मिलजुल के साथ में रहते हैं। ठीक है, अब वही जो अर्थ है उसमें क्या आते हैं, बहुत सारे लेयर्स होते हैं। तो कभी-कभी जब अर्थ रोटेट करता है तो हो सकता है कि कुछ सडन वाइब्रेशंस क्रिएट हो जाए, डिस्टर्बेंस क्रिएट हो जाए, जिसके ऐसे टेक्टोनिक प्लेट्स जो होते हैं वो हिल जाएंगे। तो कोई इमेजिन कर सकता है कि जैसे कि अगर ये मेरा लेयर है, सबसे टॉप लेयर है पृथ्वी का, और उसके अंदर बहुत सारे लेयर है, तो अंदर का लेयर अगर सरक गया, अंदर का लेयर अगर सरक गया या फिर हिल गया तो ऊपर का लेयर भी कांप जाएगा, और उसके ऊपर अगर बिल्डिंग खड़ी होगी समझ लो तो वो क्या हो जाएगी, पूरी हिल जाएगी, और हिलने के बाद क्या हो जाएगा, वो पूरा टूट के बिखर जाएगा। और इसी चीज को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, अर्थक्वेक बोलते हैं। तो अर्थक्वेक क्या है basically, movement in the interior part of the earth. हमारे पृथ्वी के अंदर की तरफ से अगर कोई मूवमेंट होता है, हलचल होती है, वाइब्रेशन होता है, डिस्टर्बेंस होता है, तो जिसके वजह से ट्रिमेंडस सिज्मिक वेव्स निकलते हैं। क्या निकलते हैं? Seismic waves. एक तो वेव आपने सुना होगा, लहर पानी वाला, और एक होता है सिज्मिक वेव्स जो जमीन के अंदर आता है, झटका एक तरीके से महसूस होता है। तो जो भी जमीन के ऊपर बनी हुई चीज़ हो, चाहे वो चाहे वो आपकी स्कूल्स हो, चाहे वो बिल्डिंग्स हो, चाहे वो रेलवे ट्रैक हो, रोड्स हो, हाईवेज हो, ये सभी चीज़ डिस्टर्ब हो जाएंगे और वो टूट के बिखर सकते हैं। एंड बहुत ज़्यादा दरार, क्रैक्स वगैरह डिस्टर्ब आ सकता है, दरार आता है, रोड वगैरह फट जाते हैं, इतना सब चीज़ें हो जाती है, ठीक है ना। और यही चीज़ को अर्थक्वेक कहा जाता है। तो कभी कभी बेसिकली ये तो नेचुरल आता है, मतलब ज़्यादातर देखा जाए तो अर्थक्वेक नेचुरल फिनोमिनन है, मतलब अपने आप आएगा, कोई कोई किसी का हाथ नहीं होता है। लेकिन कभी कभी कुछ ह्यूमन बींग्स के वजह से, जैसे कि क्या हो जाता है, ह्यूमन बींग्स क्या करते हैं, माइनिंग करते हैं, बड़े बड़े पहाड़ को बम ब्लास्ट करके उड़ाते हैं ताकि पत्थर निकाल सके, माइनिंग करते हैं, बड़े बड़े डैम्स को कंस्ट्रक्ट करते हैं। तो इतना वजन पृथ्वी के ऊपर आ जाता है डैम बनाने की वजह से, तो कभी-कभी सडन डिस्टर्बेंस एक्सटर्नल चीजों की वजह से भी आ जाती है और वो अर्थक्वेक का रूप ले लेता है और इसके वजह से अर्थक्वेक आ सकता है। तो ये था अर्थक्वेक के बारे में। लेकिन इसके क्या इफेक्ट हो सकते हैं, परिणाम क्या हो सकता है इस चीज का, तो हम लोग बात करेंगे अर्थक्वेक के इफेक्ट्स के बारे में, क्या परिणाम हो सकता है, ठीक है। अगर अर्थक्वेक आया तो क्या हो सकता है। तो अर्थक्वेक आने की वजह से क्या होता है, सबसे पहले तो बहुत सारे जो बिल्डिंग्स होते हैं, ठीक है, या फिर मैं इन शॉर्ट अगर मैं बात करूं इंफ्रास्ट्रक्चर जिसको हम लोग बोलते हैं, वो सभी चीज डैमेज हो सकता है। अब इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब क्या होता है, road, railway, bridges, highway, building, school, temple, जो भी चीज है वो सब टूट सकते हैं और उसके अंदर रहने वाले लोग, लाइफ जो होता है, ठीक है ना, लाइफ लाइफ की भी डैमेज होती है और साथ में प्रॉपर्टी की भी डैमेज हो जाती है, मतलब कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा नुकसान होता है, ठीक है। साथ ही में कुछ रिवर्स जो होते हैं वो अपना रास्ता बदल लेते हैं, ठीक है ना, रिवर्स का डायरेक्शन भी उल्टा हो सकता है, फ्लो उनका उल्टा हो सकता है या फिर चेंज हो सकता है। तो ये सभी चीज़ इफेक्ट्स है किसका, अर्थक्वेक का। समझ में आ गया। तो ये बहुत ही सिंपल सा आपको पढ़ाया गया, because of syllabus, आप सिक्स स्टैंडर्ड में हो इसके लिए थोड़ा सा बेसिक लेवल में पढ़ाया गया, लेकिन जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे seventh, eight, nine, tenth, eleventh में जाओगे तो थोड़ा और एडवांस लेवल में आप Disaster Management को पढ़ोगे। तो ये हो गया पहला डिजास्टर जिसका नाम था अर्थक्वेक। वैसे ही अगला जो डिजास्टर की बात करना है हमें वो है दोस्तों फ्लड। फ्लड क्या होता है?
बाढ़ होता है, ठीक है ना, बाढ़ आपने सुना होगा अभी रिसेंट में जो ये वीडियो मैं बना रहा हूँ, इसी टाइम के आसपास कुछ दिन पहले मैंने देखा कि आसाम जो है दोस्तों, हमारा एक स्टेट है, आपको पता ही है, वहाँ पे बाढ़ आया हुआ है, ठीक है। अब उसमें बाढ़ जो है क्यों आया? बिकॉज ऑफ हैवी रेन, क्योंकि आप एक चीज़ समझते होंगे और जानते भी होंगे कि ज़्यादातर जो बाढ़ आती है वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से बारिश जब आती है, हेवी रेन्स आ जाती है ना, तो उसके वजह से आती है। तो वही हम लोग को पढ़ना है। सबसे सेकंड टॉपिक हमारा फ्लड, ठीक है। तो फ्लड को हम लोग क्या बोलते हैं हिंदी में? बाढ़, ठीक है, बाढ़ बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं? बाढ़ आ जाना। अब ये होता क्यों है? तो सबसे पहले जो बाढ़ आने का मुख्य कारण होता है वो होता है हैवी रेन्स, ठीक है। बहुत ज़्यादा अगर जोर से बारिश आ गया, क्योंकि आप जानते हो कि कहीं कहीं ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा जोर से बारिश और लगातार 10-10 15-15 दिन तक बारिश होता है, तो इतना ज़्यादा जब बारिश हो जाएगा, कोई भी जगह हो, जब बारिश आएगा और पानी निकलने के लिए रास्ता नहीं बचेगा, जो सीवेज सिस्टम होता है, जो नाले वगैरह होते हैं वो सब भर जाएंगे, तो पानी धीरे धीरे जमा होते जाएगा और वो पूरा शहर या फिर हो गाँव हो या फिर कोई भी चीज़ हो, वो पूरा पानी भरने लगेगा। तो वो क्या हो गया, एक तरीके से बाढ़ हो गया। तो वो क्या हो जाता है, बाढ़ आ जाता है, ठीक है। और पूरा का पूरा जो वाटर जो होता है वो ओवरफ्लो होकर पूरा सराउंडिंग में बहने लगता है और उसके वजह से लोगों का भी नुकसान होता है, प्रॉपर्टी का भी नुकसान होता है, लोगों की डेथ भी हो सकती है। तो ये सब चीज़ें। अब क्या है इसका इफेक्ट? ये तो परिणाम हो गया, मतलब क्या होता है ये जो मैंने बता दिया। अब इफेक्ट क्या है? फ्लड का सबसे ज़्यादा इफेक्ट जो होता है वो लोगों के लाइफ के ऊपर होता है। कुछ लोग जो होते हैं वो सर्वाइव नहीं कर पाते, पानी में डूब के मर सकते हैं। लाइफ का हो सकता है, प्रॉपर्टी का होता है, प्रॉपर्टी डैमेज हो जाती है। किसी किसी के घर जो है बाढ़ की वजह से नीचे का अगर बाढ़ कंटिन्यूसली पानी को हिट पानी से हिट कर रहा है तो नीचे का पोर्शन कमजोर हो जाएगा बिल्डिंग का और वो टूट के गिर सकता है। खासकर गांव वगैरह साइड के जो बिल्डिंग्स या फिर जो घर होते हैं, कच्चे मकान टाइप होते हैं, वो बहुत कमजोर होते हैं, तो पानी कंटिन्यूसली उसके ऊपर टकराएगा तो वो टूट के गिर सकता है। इस प्रकार के कई सारे परिणाम होते हैं और साथ ही में बहुत सारे डिसीज फैलने का, एपिडेमिक जिसको बोलते हैं, ठीक है ना, एपिडेमिक, एपिडेमिक हो गया, या फिर जिसको इन शॉर्ट में बोलो डिसीज फैलने के चांसेस होते हैं। क्योंकि देखो अगर कोई भी चीज़ है, पानी बह रहा है कंटिन्यूसली, उसमें कोई भी गंदगी है, ठीक है ना, कुछ ऐसे केमिकल्स है या फिर कुछ ऐसे बैक्टीरियाज हैं जो पानी के साथ मिल गए और वही पानी पूरा हर जगह फ्लो हो रहा है, क्योंकि बाढ़ आया हुआ है, तो वो हर एक के कॉन्टैक्ट में आएगा, स्किन के कॉन्टैक्ट में आएगा, किसी के मुंह में जाएगा, पेट में जाएगा, हर चीज़ में जाएगा, तो कहीं ना कहीं उससे क्या हो जाएगा, बीमारी फैलने का ज़्यादा चांसेस होता है। और बाढ़ में अक्सर देखा गया है कि गाँव-गाँव में अक्सर जो अलग अलग टाइप की महामारी होती है, बीमारी होती है ना, वो फैल जाती है और लोग उसके वजह से भी बहुत सारे लोग मर जाते हैं। क्लियर है? तो ये था हमारा सेकंड टॉपिक जिसका नाम था फ्लड, जिसको बाढ़ भी कहते हैं। क्यों होता है, कैसे होता है और उसका क्या साइड इफेक्ट है, ये भी हमने बता दिया। क्लियर है? बहुत सिंपल टॉपिक है। अब अगला जो टॉपिक है हमारा जो है दोस्तों वो है तीसरा जो टॉपिक है, यहां पे मैं पढ़ा देता हूं तीसरा टॉपिक जिसको हम लोग बोलते हैं स्टॉर्म। अब स्टॉर्म क्या होता है? स्टॉर्म को हम लोग बेसिकली तूफान के नाम से भी जानते हैं, ठीक है ना, स्टॉर्म, ठीक है ना। तो स्टॉर्म को हिंदी में क्या कहते हैं? तूफान, ठीक है। एक वर्ड आपने सुना होगा, अगर आप लोग मार्वल्स के फैन हो तो तूफान का देवता कौन है बताओ, <laughs> ठीक है ना। मार्वल मूवी देखते हो, मार्वल्स के बहुत सारे मूवीज है, एवेंजर वगैरह, ठीक है। तो उसमें एक एक कैरेक्टर है, मुझे बताना कौन है वो, <laughs> मुझे पता है लेकिन आप लोग देखते होंगे, मुझे पता है। तो स्टॉर्म तूफान, तो तूफान क्या होता है आपने देखा होगा, तो बहुत जोर जोर से हवाएं चलती है, साथ में थोड़ी बरसात भी आ जाती है। तो ये क्या हो जाता है, the formation of the high and low air, ठीक है। कभी कभी क्या हो जाता है, बहुत जोर जोर से हाई एयर आ जाता है, ठीक है ना, हाई एयर साथ में लो एयर, ठीक है ना, और साथ में उसका प्रेशर, मतलब high air pressure low air pressure जो एक साथ जब जनरेट हो जाते हैं तो जिसके वजह से क्या होता है कि बहुत जोर जोर से क्या चलने लगती है, हवाएं चलने लगती है, विंड्स बहुत जोर से चलने लगती है, साथ में कभी कभी बरसात भी रहती है, तो उसी चीज़ को हम लोग बोलते हैं तूफान यानी स्टॉर्म बोलते हैं। बहुत जोर जोर से हवाएं चलती है, पेड़ पौधे तक उखड़ जाते हैं, इतना जोर से हवाएं चलती है। तो उसके क्या परिणाम हो सकते हैं, इफेक्ट क्या हो, ये सभी चीज़ हमने देखा हुआ है दोस्तों, ठीक है ना। बहुत बार तूफान हमने महसूस किया, Maharashtra में भी आया हुआ है, खासकर जो तटीय इलाके होते हैं, समुद्र के आसपास के इलाके होते हैं, वहां पे तो अक्सर तूफान आता है, ठीक है, साइक्लोन आ जाते हैं, स्टॉर्म आ जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले जहां पे भी आता है वहां पे बहुत ज्यादा प्रॉपर्टी का डैमेज हो सकता है, ठीक है, प्लांट्स लाइफ का डैमेज हो सकता है। प्लांट्स लाइफ मतलब पेड़ पौधे उखड़ के गिर जाते हैं, प्रॉपर्टी के जो छत वगैरह होते हैं वो उड़ जाते हैं, पत्थरे के उड़ जाते हैं, इस प्रकार की बहुत सारी चीज़ें होती है। लाइफ का डैमेज हो सकता है, किसी चीज़ के मतलब कोई इंसान के ऊपर, कोई जानवर के ऊपर कोई चीज़ गिर गया भारी भरकम उड़ के, तो उसके लाइफ भी जा सकती है। और ऐसे कई सारे चीज़ें होती हैं, जैसे इलेक्ट्रिक सप्लाई कट हो जाता है, बिजली के तार वगैरह गिर जाते हैं तो इलेक्ट्रिक सप्लाई कट हो जाता है। साथ में कम्युनिकेशन सिस्टम जो होता है, क्योंकि टेलीफोन के वायर्स वगैरह होते हैं, ठीक है ना, ये सभी चीज़ गिर जाते हैं, खंभे गिर जाते हैं, तो इस प्रकार से चीज़ें जो है बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाती है। और ये सब नुकसान है किसके, स्टॉर्म के, तूफान के। क्लियर है, समझ में आ गया। तो ये था हमारा तीसरा टॉपिक आज के लिए, जो कि था हमारा डिजास्टर स्टॉर्म, तूफान। अब एक और बचा हुआ है जिसको हम लोग फॉरेस्ट फायर बोलते हैं, तो ये भी पढ़ा देता हूं ताकि आपको कम से कम ये जो टॉपिक है आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो ये आखिरी फोर्थ टाइप का डिजास्टर ये हम लोग पढ़ लेते हैं, ठीक है। इसको मैं रफ कर रहा हूं, उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज़ अच्छे से समझ में आ गया होगा। ध्यान से देखना दोस्तों, ठीक है। अभी जो फोर्थ टाइप का डिजास्टर है जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, फॉरेस्ट फायर, ठीक है ना। अब ये फॉरेस्ट फायर जो होता है वो जनरली दो टाइप के होते हैं, ये दोनों मैं एक्सप्लेन करूंगा, आपको ध्यान से देख लेना। फॉरेस्ट फायर, अब ये फॉरेस्ट फायर में सबसे पहले होता कैसे मैं आपको बता दूं, दोनों रीजन। एक होता है नेचुरल रीजन, एक होता है नेचुरल रीजन। अब नेचुरल रीजन मतलब क्या होता है कि समझ लो कि दो पेड़ है, अब बड़े बड़े पेड़ है, बहुत ज्यादा धूप निकली हुई, गर्मी, गर्मी के सीजन में आपने देखा होगा, तो जब दो पेड़ होते हैं उसके जो छाल होते हैं, मतलब जो स्टेम का जो ऊपर का कवच होता है बहुत हार्ड हो जाता है, रफ हो जाता है। तो जब दो पेड़ कभी आपस में ऐसे टकरा जाते हैं, समझ लो ये पेड़ का स्टेम है, दोनों ये दो पेड़ है, कभी झूल रहे हैं हवा की वजह से, तो ये टकरा रहे हैं, तो टकराने की वजह से क्या हो रहा है, दोनों के बीच में फ्रिक्शन हो रहा है। और फ्रिक्शन यानी कि जब वो दोनों एक दूसरे को रगड़ खाएंगे, फ्रिक्शन होगा तो चिंगारी निकल सकती है, और वो चिंगारी की वजह से क्या निकल सकता है, आग निकल सकता है। और एक बार किसी एक सूखे पेड़ ने आग पकड़ ली तो पूरे जंगल को जला सकता है। तो ये होता है नेचुरल रीजन। और एक होता है मैनमेड रीजन। मैनमेड मतलब इंसान के द्वारा क्रिएट किया हो, तो समझ लो इंसान है, अब बहुत सारे लोग क्या करते हैं, समझ रहे हो, ये करते हैं माचिस डाल के फेंक दिया, गलती से किसी पत्ते को, सूखे पत्ते को आग पकड़ लिया, अब धीरे धीरे वो फैलता जाएगा। तो इस प्रकार से मैनमेड रीजन हो सकता है। और ऐसे कई सारे और रीजन है, फैक्ट्रीज हो गया, कुछ लोग चूल्हा जलाते हैं, क्या क्या करते हैं, ऐसे बहुत सारी चीजें हैं जो जंगल के किनारे वगैरह होती है, तो उसमें आग पकड़ सकती है, और जिसके वजह से फॉरेस्ट फायर जो है वो हो सकता है और बहुत ज़्यादा नेचुरल लाइफ को नुकसान होता है। तो उसके क्या क्या इफेक्ट है ये भी देख लेते हैं, क्या परिणाम हो सकता है जंगल में अगर आग लगती है, चाहे वो किसी वजह से हो, नेचुरल हो, मैनमेड हो, लेकिन क्या नुकसान हो सकता है, इफेक्ट क्या है उसके। तो इफेक्ट की अगर मैं बात करूं, अगर आप सोचने की कोशिश करोगे तो जंगल में अगर आग लगती है तो सबसे ज्यादा जो नुकसान है वो प्लांट लाइफ को होता है, क्योंकि यार प्लांट तो जल के खाक हो गया ना, और हमारे लिए प्लांट लाइफ कितना जरूरी है, क्योंकि अगर प्लांट लाइफ है तभी तो हमारा ह्यूमन बींग का लाइफ है ना। तो प्लांट लाइफ की बर्बादी हो जाती है, प्लांट मर जाते हैं, जल जाते हैं, राख हो जाते हैं। दूसरा, साथ में जो एनिमल्स होते हैं उनके ऊपर भी इफेक्ट आएगा, क्योंकि यार जंगल में एनिमल्स भी रहते हैं, तो प्लांट जल रहे हैं तो एनिमल्स बेचारे कहाँ भागेंगे, उनका घर तो वही था, वो भी जल के राख हो गया, तो बेचारे निकल नहीं पाते जंगल से कभी-कभी, और वो एनिमल्स भी उसी में जल के मर जाते हैं, ऐसा बहुत बार हुआ है, ठीक है। तो ये लाइफ हो गया। और साथ ही में जब इतने सारे प्लांट जलेंगे तो क्या निकलेगा दोस्तों, कार्बन डाइऑक्साइड, स्मोक, धुआं निकलेगा। मतलब इन शॉर्ट क्या हो रहा है, बहुत ही ज्यादा पॉल्यूशन हो रहा है। क्या हो रहा है, पॉल्यूशन हो रहा है। वो भी कौन सा पॉल्यूशन हो रहा है, हवा का, एयर पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो ये भी एक बहुत बड़ा चीज़ें हैं। और साथ ही में कुछ नेचुरल चीज़ें जल जाती है, नेचुरल वेल्थ का नुकसान होता है, क्योंकि यहाँ पेड़ पौधे से हमें बहुत सारी चीज़ें मिलती है, ज़मीन से बहुत सारी चीज़ें होती है, नेचुरल वेल्थ का नुकसान हो जाता है, बायोडिवर्सिटी जो हमारा होता है उसका भी बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता है। तो ये सभी चीज़ें हैं जो हमें इसमें पढ़ना था फॉरेस्ट फायर में। तो उम्मीद करता हूँ फॉरेस्ट फायर क्या है, कैसे होता है और इसका परिणाम क्या हो सकता है, इफेक्ट क्या होता है, ये सभी चीज़ हमने पढ़ा दिया है। उम्मीद करता हूँ कि आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो यही था टोटल चार हमारे डिजास्टर जो हमारे इस चैप्टर में मेंशन किए हुए थे। लेकिन और भी ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो इस चैप्टर में हमें पढ़नी है। जैसे कि अगर मैं बात करूं कि अगर कोई भी डिजास्टर आता है, जैसे अर्थक्वेक आ गया, तो हम कैसे उसको रोक सकते हैं, या फिर रोक तो नहीं पाएंगे नेचुरल चीज़ों को, लेकिन उसके बाद हम क्या कर सकते हैं, प्रिवेंटिव मेजर्स क्या है, रेमेडियल मेजर्स क्या है, रेमेडी क्या क्या है उसका, ये सभी चीज़ को हमें पढ़ना है। लेकिन आज नहीं पढ़ेंगे दोस्तों, इसको हम लोग पढ़ेंगे हमारे अगले लेक्चर में, जो कि होगा लेक्चर नंबर थ्री। तो आप लोग बस कुर्सी की पेटी बांधे रखना और हमारे लेक्चर नंबर थ्री का इंतजार करना, क्योंकि आप लोग के लिए बहुत सारी चीज़ हम लेकर आएंगे। क्लियर है? तो आज के लिए बस इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कमेंट करके जरूर से बता देना। वीडियो पसंद आए दोस्तों तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना एंड अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना। और फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाजू में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.